नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? नंबर सिस्टम चैप्टर से ही ये टॉपिक हमारा यूनिट डिजिट वाला जो चल रहा है, इसके ऊपर आज हमारे क्वेश्चन प्रैक्टिस की ये वीडियो है। इसमें हम कुछ फॉर्मूले जानेंगे। लास्ट वीडियो में हमने यहाँ तक क्वेश्चन कर लिए थे, आज ये क्वेश्चन करेंगे। उससे पहले दो या तीन फॉर्मूले हैं अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के, या फिर कह सकते हो sum of first n natural number निकालने के, वो दो तीन फॉर्मूले वो लिखवा देता हूँ, फिर हम ये क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। तो भाई पहला फॉर्मूला है sum of first n natural number. उन जो पहले एन नेचुरल नंबर है ना, फर्स्ट एन नेचुरल नंबर, उनका फॉर्मूला अगर वो उनकी वैल्यू निकालनी हो तो उनका फॉर्मूला क्या होता है, एन डॉट एन प्लस में वन बाई टू। ये मैंने वैसे पीछे कराया है क्वेश्चंस में, आपको पता ही चल गया होगा अभी तक तो। उसके बाद है sum of square of first n natural number, ये हो जाएगा हमारा एन डॉट एन प्लस में वन, टू एन प्लस में वन अपॉन में सिक्स। उसके बाद है भाई sum of first of cubes of first n natural number, n natural number, ठीक है। तो ये हो जाएगा एन डॉट एन प्लस में वन, ठीक है, अपॉन में टू का स्क्वायर, ये हो जाएगा हमारा इसका फॉर्मूला। अच्छा जी, इतने तक ही हमारे क्वेश्चंस बनते हैं, इससे ऊपर फोर में पावर फाइव में वो इतना लेंथी क्वेश्चन नहीं आता है, यहाँ तक ही क्वेश्चन अटेम्प्ट होता है प्री और मेंस में। अब हम करते हैं ये क्वेश्चंस फॉर्मूले आपने देख लिए। ये क्वेश्चन है भाई the unit digit of one cube plus में टू क्यूब प्लस में थ्री क्यूब कंटिन्यू कहाँ तक है, वन जीरो वन का क्यूब तक। अब यहाँ पे यूनिट डिजिट निकालना है इस इक्वेशन को सोल्व करने के, तो यहाँ पे क्या है, क्यूब है। क्यूब के लिए मैंने आपको अभी क्या फॉर्मूला बताया, क्यूब के लिए फॉर्मूला बताया भाई एन डॉट एन प्लस में वन अपॉन में टू का स्क्वायर। तो निकाल दो भाई एन नंबर क्या होगा यहाँ पे हमारा, तो यहाँ पे जो हम एन लेंगे वो होगा हमारा ये वन जीरो वन। अच्छा मैं आपको यहाँ पे ना एक चीज़ थोड़ी सी याद करवाऊंगा, एन प्लस वन क्या हो जाएगा वन जीरो टू अपॉन में टू इसका स्क्वायर। यहाँ पे चीज़ मैं याद ये दिलवा रहा हूँ, जब हम ये फॉर्मूला हमने स्पेशल सीरीज वाले क्वेश्चन थे ना उनमें भी अप्लाई किया था, उसमें क्या होता था कि हम भैया फर्स्ट जो ये एंथ इनका सम निकालते थे ना नंबर का, तो उसमें क्या है जो टेंथ नंबर जो ये एन लेते थे ना वो लेते थे क्या, जो ये लास्ट डिजिट होती थी जैसे कि हंड्रेड है तो हम उसमें लेते थे नाइन्टी नाइन। अब देखना उस क्वेश्चन में मैंने ऐसे ही किया है, और वो इसलिए लेते थे भैया 99 ये लेते थे, एक कम करके लेते थे, लेकिन इसमें क्या कर रहे हैं जब ये फॉर्मूला हम अप्लाई कर रहे हैं तो ये पूरा नंबर ले रहे हैं। मैं आपको स्पेशल सीरीज के है ना क्वेश्चंस आपको कराऊंगा इस तरह से आ, कि आपको ध्यान रहेगा। दोबारा से हम जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे कि यार जो एन लेते हैं यहाँ पे, तो हमने 101 लिया, फिर 100 इसमें 1 प्लस किया 102 आ गया, राइट।
उसमें हम एक कम करके लेते थे, कुछ क्वेश्चंस में आप देखना हमने कम करके लिया है, तो वो डाउट नहीं है, वो डाउट नहीं है, वो बस स्पेशल सीरीज में जो हम लास्ट टर्म निकालते हैं उसके लिए है वो, ठीक है, क्योंकि उसमें डिस्टेंस एक गैप होता है टू डिजिट के बीच में। अभी नहीं समझ में आएगा, अभी वो क्वेश्चंस नहीं है सामने, बट छोड़ो, अभी मैं वैसे आपको बता दिया उस चीज़ को आप ध्यान में रखना, ठीक है, जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करो तब। अब इसको सोल्व कर दो भाई, आ, ये हो जाएगा क्या, काट दो इसको, इसकी इसके अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो ये यूनिट डिजिट इसकी दो है, दो की दो में मल्टीप्लाई करेगा कोई संख्या आएगी दो, उसके यूनिट डिजिट पे दो आएगा, इसके डिजिट पे क्या है दो, दो की इसमें मल्टीप्लाई करोगे एक में दो आएगा, कोई संख्या तो आएगी भाई, जो भी आएगा उसके यूनिट डिजिट पे दो आएगा, अपॉन में टू है का स्क्वायर है, दो से दो काट दोगे, मतलब कहने की बात क्या है, ये संख्या दो की मल्टीपल होगी, दो से कटने वाली होगी, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे दो है तो दो से दो कटेगा क्या आएगा वन, तो जो भी संख्या आएगी उसके यूनिट डिजिट पर वन आएगा। इस संख्या का स्क्वायर करोगे तो भैया वन की वन में मल्टीप्लाई करोगे क्या आएगा, वन तो आएगा ना, तो इस संख्या का जो भी रिजल्ट आएगा उसके यूनिट डिजिट पर क्या आएगा, वन आएगा। डी ऑप्शन हमारा ठीक हो जाएगा। होप आपको ये समझ में आया होगा कि कैलकुलेशन कैसे चल रही है। देखो भाई यहाँ पे आपको एक चीज़ और जानने को मिलेगी इस क्वेश्चन को देख के। कोई भी नंबर ले लो, जीरो से लेके one two three four five six seven eight nine तक, ठीक है जी, इन सभी की साइक्लिसिटी चार ही होती है। वैसे तो हमने पढ़ा किसकी, दो की, तीन की, सात की और आठ की साइक्लिसिटी हमने पढ़ी चार होती है, चार से तब हम पावर को काटते हैं। लेकिन कोई भी नंबर ले लो उसकी साइक्लिसिटी चार होती है, ठीक है। और हमने जो पढ़ा वो था भैया दो तीन सात आठ, जीरो एक पाँच छः ऐसे नंबर हैं जिसकी पावर कुछ भी करो यूनिट डिजिट पर फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। क्या कौन कौन सा, जीरो एक और पाँच और एक छः। अच्छा जी, चार और नौ की भी बेसिकली जो साइक्लिसिटी होती है वो चार ही होती है। तो हमें यहाँ पे एक बात पता चली कि भैया इस क्वेश्चन में जीरो मतलब एक, पाँच और छः, ये ऐसे नंबर इनकी पावर कुछ भी करो यूनिट डिजिट पर सेम ही नंबर आएंगे। अच्छा जी, दो तीन सात और आठ, दो तीन सात और आठ जो नंबर है इनका बेसिकली साइक्लिसिटी हमने चार का पढ़ा, और चार और नौ की भी जो बेसिकली जो साइक्लिसिटी होती है वो भी चार ही होती है। तो हम पावर को चार से काटेंगे। जो बाकी नंबर थे हमारे जीरो एक पाँच छः, वो तो हमें पता है कि भाई जो नंबर होगा सेम ही नंबर आएगा उसके ऊपर, भाई इसकी पावर कितनी भी करो सेम ही नंबर आएगा। तो अगर सेम नंबर आएगा साइक्लिसिटी चार की, तो इसकी पावर को ये जो पावर है इनको चार से काटेंगे तो रिमाइंडर बचेगा एक, मतलब दो की पावर एक, तीन की पावर एक, चार की पावर एक, पाँच की पावर एक, नाइन्टी एट की पावर एक, ऐसे बचेगा। तो ये हमारी ये सीरीज ऐसे बन जाएगी। यूनिट डिजिट पे क्या आएगा इन पे वन की पावर वन, मैंने आपको बताया वन के पावर कुछ भी करो उसके यूनिट डिजिट पर फ़र्क नहीं पड़ता, एक ही आता है। अच्छा जी, प्लस में दो की पावर एक, ये दो की पावर एक क्यों आया, हमने पढ़ा है दो तीन सात आठ की जो बेसिक साइक्लिसिटी होती है वो चार की होती है, तो पावर को चार से काटेंगे, पाँच को चार से काटेंगे, रिमाइंडर बचेगा एक, मतलब दो की पावर एक बचेगा। ऐसे ही तीन की पावर एक बचेगा, चार की पावर एक बचेगा। समझ रहे हो ना भाई बात को, तीन की, सात की, आठ की, दो की, ठीक है, इनकी बेसिकली साइक्लिसिटी क्या होती है चार, तो हमने पावर को चार से काट दिया तो एक बचा। अच्छा जी, वो आपको लगेगा अब क्यों काटा, भाई हमने रूल है ये हमारा, हमने रूल पढ़ा है दो तीन सात आठ जो इसकिन नंबर्स के यूनिट डिजिट निकालते हैं, इनकी पावर जो होती है उनको हम भैया उनकी पावर को चार से काटते हैं। क्यों काटते हैं, क्योंकि ये रिपीटिशन करते हैं चार पे यूनिट डिजिट, ठीक है, ये मैंने आपको बताया। और चार और नौ का भी बेसिकली साइक्लिसिटी जो होता है वो चार का ही होता है, आप देखोगे ध्यान से उसको सोल्व करके आपको चार का ही मिलेगा, ठीक है। अब ये हो गया पाँच की पावर एक, ऐसे करके हमारी ये कंटिन्यू सीरीज बन जाएगी 98 की पावर एक, है ना। होप आपको ये समझ में आई होगी बात। अब हम यहाँ पे ये आ गई हमारी नई इक्वेशन कह सकते हो, यूनिट डिजिट आ गई इनको सोल्व करके इनकी। तो भाई अब इनको हम सोल्व करेंगे। अब यहाँ पे हम लगाएँगे कौन सा फॉर्मूला जो अभी हमने पढ़ा, sum of sum of first n natural number, तो वो क्या था, एन डॉट एन प्लस में वन, ठीक है, क्योंकि इनको हमने कैलकुलेशन को सोल्व करना है, ये सारे यूनिट डिजिट को प्लस करके जो इक्वेशन आएगी, जो रिजल्ट आएगा उसका यूनिट डिजिट बताना है अपॉन में टू। तो एन हम यहाँ पे क्या लेंगे, हम एन यहाँ पे लेंगे 98 प्लस में नाइन टू में 98 प्लस में वन नाइन्टी नाइन, इसको हम दो से काटेंगे, दो, दो, दो चौके आठ और दो नी में अठारह, नौ की नौ से मल्टीप्लाई करेंगे कोई भी संख्या आएगी जो भी आएगी नौ नी में इक्यासी, तो मतलब आठ पावर में चला जाएगा, एक रखा जाएगा, एक क्या होगा हमारा यूनिट डिजिट होगा, ये हमारा आंसर डी ऑप्शन हमारा ठीक हो जाएगा। होप आपको ये समझ में आया होगा। मेन बात थी समझने की भाई, ऐसे क्वेश्चन दिखें तो आपको ध्यान आनी चाहिए कि साइक्लिसिटी बेसिकली होती तो सारे नंबर्स की चार ही है, लेकिन हमें ये जो यूनिट डिजिट के जितने भी नंबर थे ना जीरो से लेके नौ तक, इनकी हमें ध्यान रखनी है किस तरह की फॉर्म्स होती है, उस पर प्रैक्टिस कर लो। जो मैंने स्टार्टिंग की वीडियो डाली है यूनिट डिजिट की, उन पर आप थोड़ा सा ना अपना दिमाग नहीं भी समझ में आए तो उस चीज़ को कहीं और से देख के और टीचर की वीडियो देख के समझ लो एक बार, फिर ये क्वेश्चन आपके हाथ में आ जाएंगे आराम से। उसके बाद है द यूनिट डिजिट ऑफ इस संख्या के यूनिट डिजिट निकालो इसको सोल्व करके। देखो भाई ये क्वेश्चन थोड़ा सा है ना लेंथी है और इम्पोर्टेंट भी है। देखो हमने अभी तक समझ लिया कि हर नंबर की साइक्लिसिटी वैसे तो चार होती है, लेकिन हमने उनको थोड़ा सा रूल के हिसाब से इवन ओड और वो सब करके हमने बांटा देख लिया, ठीक है। अब ये इक्वेशन है, ये ऐसे है वन की पावर एटी फोर प्लस में टू की पावर एटी फोर प्लस में थ्री की पावर एटी फोर प्लस में ऐसे ऐसे कंटिन्यू करके ये है दस की पावर एटी फोर, राइट। उसके बाद है प्लस में ग्यारह की पावर एटी फोर, बारह की पावर ऐसे करके, तो मैं इसको यहाँ पे लिख सकता हूँ ग्यारह की पावर एटी फोर प्लस में बारह की पावर एटी फोर प्लस में थर्टीन की पावर एटी फोर, राइट, ये हो जाएगी यहाँ तक बीस की पावर एटी फोर, है ना भाई, ऐसे ही तो चीज़ है ना। अब हमें और ऐसे करके ये भैया यहाँ पे आएगा सिक्सटी वन की पावर एटी फोर, ये चला जाएगा यहाँ तक सेवेंटी की पावर एटी फोर, उसके बाद यहाँ से इकहत्तर की पावर एटी फोर और यहाँ बीच में आ जाएगा सेवेंटी फाइव की पावर एटी फोर, सेवेंटी फाइव की पावर एटी फोर तक है, ठीक है। ये बीच में बीच की लाइन भी है, कभी आप सोचो बीच की लाइन नहीं है। अच्छा जी, इतनी बात हमें समझ में आ गई। अब आप एक चीज़ देखो, ये 84 है, इस 80 साइक्लिसिटी सारे नंबर्स की वैसे चार होती है, तो 84 को हम चार से काटेंगे, रिमाइंडर आएगा क्या, जीरो, जीरो आएगा। भाई गलत तो नहीं कर रहा हूँ भाई, रिमाइंडर जीरो आएगा। अब रिमाइंडर जीरो आया तो मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में बताया था साइक्लिसिटी में रिमाइंडर वन आता है, ठीक है, तो क्या आता है, रिमाइंडर टू आता है तो क्या आता है, रिमाइंडर थ्री आता है तो क्या आता है, रिमाइंडर फोर आता है मतलब जीरो आता है, या उसका जीरो आता है तो उसका मतलब होता है रिमाइंडर फोर आया है, ठीक है। रिमाइंडर अगर जीरो आता है तो रिमाइंडर फोर आया है, मतलब उस संख्या के जो फोर्थ प्लेस पे जो नंबर होगा वो आएगा। भाई समझ रहे हो बात को, जैसे दो की पावर एक है तो रिमाइंडर अगर एक आया है तो दो की पावर एक लेंगे, राइट, दो के ऊपर एक चला जाएगा तो यूनिट डिजिट पे आएगा दो, दो की पावर दो, दो रिमाइंडर आया है तो भैया ये हो जाएगा चार यूनिट प्लेस पे, दो की पावर तीन मतलब ये रिमाइंडर तीन आया है तो ये हो जाएगा चार दूनी आठ यूनिट प्लेस पे। दो की पावर अगर वो पूरा पूरा कट गया है, अगर जो पावर हो चार से पूरी पूरी कट गई मतलब रिमाइंडर जीरो आया है तो वो हो जाएगा टू की पावर फोर, टू की पावर फोर मतलब इसमें आठ में दो और गुणा कर दो, आठ दूनी सोलह, यूनिट डिजिट पे छः आएगा। समझ रहे हो आप बात को, छः आएगा मतलब ये सारी संख्या हमारी चार से पूरी पूरी कट रही है, मतलब जो फोर नंबर पे पावर होगी वो रखी जाएगी फोर्थ, मतलब जैसे टू की पावर फोर हुई वैसे सारे नंबर पे फोर नंबर की जो पावर है वो रखेंगे, रिमाइंडर रखेंगे, है ना, बात समझ रहे हो भाई। तो अब हमारी जो इक्वेशन बनेगी वो ऐसे बन जाएगी, वन की पावर फोर प्लस में टू की पावर फोर प्लस में थ्री की पावर फोर। समझ में आई होगी, बस ये पावर वाला पॉइंट था, होप आपको ये समझ में आ गया ना। आगे क्वेश्चन कुछ भी नहीं है, आगे तो बस हमें सोल्व करना है। चार की पावर फोर प्लस में, इसको थोड़ा ध्यान से समझना, मैंने ये चार ही क्यों किया, ये ये एटी फोर से चार को काट के मैंने रिमाइंडर जीरो आया। रिमाइंडर जीरो कब आता है, जब रिमाइंडर जीरो आता है जब संख्या पूरी पूरी चार से साइक्लिसिटी, साइक्लिसिटी वाले नंबर से कट जाती है, चार से कट जाती है। और जब रिमाइंडर जीरो आता है तो हम कौन सी संख्या लेते हैं, ठीक है, कौन सी यूनिट डिजिट लेते हैं, तो वो जब रिमाइंडर जीरो आता है, जैसे टू की थ्री आया रिमाइंडर तो दो की पावर तीन करके यूनिट डिजिट ये ले लेते हैं। जब जीरो रिमाइंडर आता है तो दो की पावर वो नेक्स्ट लेते हैं, नेक्स्ट वैल्यू लेते हैं, दो की पावर चार मतलब यूनिट डिजिट छः लेते हैं, जब पूरी पूरी संख्या कट जाती है। इसलिए मैंने यहाँ पे अब चार लिख दिया। ये आगे कंटिन्यू जाएगा।